Everyone, welcome back to my channel Colourful Threads. So लीजिए आ गया है वीडियो का पार्ट टू। पार्ट वन आपने ऑलरेडी देख लिया होगा, नहीं देखा है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से जाके इस खूबसूरत सी Frock का पार्ट वन देख सकते हैं। पार्ट वन में मैंने इस Frock को पूरा बनाना बता दिया है। आज के वीडियो में मैं आपको इसका बॉर्डर बताने वाली हूँ। इसका खूबसूरत सा पाइकॉट वाला बॉर्डर, बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है फ्रेंड्स। और आप घेर देख सकते हैं इस Frock में कितना ज़्यादा है। बच्चों को घेर वाली फ्रॉक्स वैसे भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है और खूबसूरत भी बहुत लगती है उनके ऊपर। सो, नीचे के बॉर्डर के अलावा स्लीव्स बताऊंगी आपको कैसे बनेगी। स्लीव्स का पैटर्न पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ, प्लस इसका पूरा नेक बताऊंगी। और नेक में ये जो मैंने बना रखा है, ये डिज़ाइन जो आपको दिख रही है, ये पूरी डिज़ाइन मैं पूरा बताने वाली हूँ स्टेप बाय स्टेप आज के वीडियो में। सो, उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आ, ये जो Frock बनी हुई है वो six to nine month baby के लिए बनी हुई है। बड़ा और छोटा कैसे बनाना है ये मेरा मैंने पूरा बताया हुआ है आपको अपने चैनल पर। मीन्स इसका जो पार्ट वन है उसमें मैंने ये भी बता दिया है कि इसका बड़ा और छोटा पार्ट कैसे बनेगा। प्लस इसी के साथ मैं इसका पूरा सेट लेके आने वाली हूँ। Frock ऑलरेडी बन चुकी है जो कि अपलोड भी हो चुकी है। अब इसकी पैजामी भी बनाऊंगी मैं, और पैजामी के साथ साथ इसकी कैप, ये सारी चीज़ें आपको ये पूरा सेट मिलेगा। तो बिल्कुल भी आप चिंता मत करिएगा, पैजामी ज़रूर आएगी। अब मैं ये बन गया है, अब इसके बाद मैं पैजामी अपलोड करूँगी कुछ ही दिनों में। जितनी जल्दी बन जाती है उतनी जल्दी अपलोड हो जाएगी। और उसके बाद इसकी कैप। सो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप में से किसी ने भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हर वीडियो में बोल रही हूँ आप लोगों से, प्लीज़ जल्दी जल्दी फाइव लाख सब्सक्राइबर करा दीजिए। बहुत दिनों से अटका पड़ा हुआ है, फाइव लाख सब्सक्राइबर ही नहीं हो पा रहे हैं। तो आप लोगों के सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो प्लीज़ फाइव लाख सब्सक्राइबर करवा दीजिए और पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और इसके अलावा आप Baby ड्रेसेस में और क्या देखना चाहते हैं ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
यहाँ मैंने घेर आपको पूरा बता दिया है। घेर में मैंने चौदह रोज़ बनाई हुई है, पार्ट वन में बताया हुआ है ये चीज़ कि पार्ट कितना घेर मैंने बनाया है। अब मैं लास्ट रो बनाने वाली हूँ घेर की, बहुत ही सिंपल सा पैटर्न बनाऊंगी। तो जहाँ पे अब वर्क आपका स्टार्ट है वहाँ से देखिएगा, एक में पाइकॉट बनाएंगे, एक में सिंगल Crochet, फिर picot, single crochet, picot, single crochet, picot. Okay, तो इस तरह से हमें बना के रेडी करना है। तो सबसे पहले वाले में मैं तीन चेन बनाऊंगी और तीन चेन बना के सेम इसी प्लेस पे एक स्लिप स्टिच से इसे ऐड कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट वन में एक सिंगल Crochet बनाएंगे, दूसरी वाली में एक सिंगल Crochet, एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे और सेम जहां सिंगल Crochet बनाई है देखिए इसी के ऊपर से डालेंगे इस तरह से, और यहाँ पे एक स्लिप स्टिच से इसे ऐड कर देंगे तो पाइकॉट बन के रेडी हो गया। अगेन नेक्स्ट वाली में एक सिंगल Crochet, फिर से उसके बाद वाली में सिंगल Crochet, एक दो तीन चेन और तीन चेन बना के यहाँ पे एक पाइकॉट, फिर से सिंगल Crochet, नेक्स्ट वाली में सिंगल Crochet, एक दो तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के इसके जस्ट ऊपर एक पाइकॉट बना लेंगे। एक सिंगल Crochet बनाएंगे, दूसरी सिंगल Crochet बनाएंगे और इसमें एक पाइकॉट बनाएंगे सेम इसी प्लेस पे, और फिर से एक सिंगल Crochet बना लेंगे। तो बीच में हमने तीन सिंगल Crochet बनाई है और बीच वाले में ही जो सेकंड नंबर की सिंगल Crochet है उसमें पाइकॉट बनाया है। फिर से जो फर्स्ट नंबर सिंगल Crochet है इसमें बनेगा पाइकॉट, सेकंड नंबर वाली में सिंगल Crochet, थर्ड वाली में अगेन पाइकॉट, फोर्थ वन में सिंगल Crochet, फिफ्थ वन में पाइकॉट, सिक्स में सिंगल Crochet और उसके बाद जो सेवेंथ है उसमें बनेगा पाइकॉट। ओके, अगेन स्टार्टिंग करेंगे पाइकॉट से। जब उस आ, एक साइड में देखिएगा यहाँ पे जब हमने स्टार्टिंग की है तो भी पाइकॉट से की है, दूसरे पैटर्न की भी स्टार्टिंग पाइकॉट से ही करेंगे, तभी आपका इस तरह का बन के रेडी होगा। तो ऐसे ही बनाना है। सात डबल Crochet है तो पाइकॉट, फिर एक सिंगल Crochet, फिर पाइकॉट, सिंगल Crochet बनाते हुए बीच वाले में आएंगे। आ, सातवीं डबल Crochet में आपका पाइकॉट ही बन के रेडी होगा। जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात डबल Crochet है तो सातवीं लास्ट वाली जो है इसमें पाइकॉट बनेगा। दो चेन के स्पेस में एक सिंगल Crochet, फिर एक पाइकॉट, फिर एक सिंगल Crochet. अगेन दूसरे वाली जो डिज़ाइन है वहाँ पे स्टार्टिंग से ही पाइकॉट बनाना स्टार्ट करेंगे तो लास्ट वाली में आपका पाइकॉट बन के ही रेडी होगा। तो इस तरह से एक पैटर्न बनेगा। जैसे एक पैटर्न बना है वैसे ही दूसरे में स्टार्टिंग करेंगे तो पहले पाइकॉट बनाएंगे, फिर सिंगल Crochet, फिर पाइकॉट। सेम पैटर्न को रिपीट करते हुए इस रो को पूरा ऐसे ही हमें ओवर करना है। यहाँ मैंने इसमें नीचे में पूरे में सेम जैसे आपको बताया वैसे ही बना के रेडी कर लिया है और वाकई ये डिज़ाइन बनने के बाद बहुत ज़्यादा खूबसूरत नीचे का पैटर्न लग रहा है, बहुत प्यारा सा लुक भी दे रहा है।
सो, अब इसकी स्लीव बनाएंगे तो एक साइड की स्लीव मैंने इसमें बना ली है। आ, सेम ऐसे ही आपको दूसरे साइड की स्लीव भी बनानी है। स्लीव में हल्की कटिंग भी है। सो, आज कैसे मैंने कटिंग की है ये मैं आपको अभी आ, एक साइड में बता दूंगी। तो जैसे ये वाला साइड बताऊंगी वैसे ही आपको इसके दूसरे साइड में भी बनाना है। तो ये देखिए जो आर्म होल हमने बनाया है, आर्म होल के जस्ट बीच वाला जो पार्ट है यहाँ पे हमें धागे को ऐड करना है। धागे को ऐड करके इसी पॉइंट से हमें पहले तीन चेन बना लेनी है, एक, दो और तीन। अब यहाँ पे देखिएगा ये जो डबल Crochet नीचे की तरफ आपको दिख रही होगी, इसके ऊपर वाली जो चेन है, डबल Crochet के जस्ट ऊपर वाली जो चेन है, इसमें डालेंगे एक डबल Crochet, यहाँ बना लेंगे एक डबल Crochet. ये है जहाँ से आपने पार्टीशन किया है, ये देखिए, ठीक है। इसमें बना लेंगे दो डबल Crochet, एक और दो। और अब यहाँ पे आपको डबल Crochet और ब्लॉक वाला पार्ट देखने को मिल जाएगा। सो अब ये जो डबल Crochet है इसमें बनाएंगे दो डबल Crochet. सॉरी, ये देखिएगा यहाँ पे चेन स्पेस दिख रहा है, दो डबल Crochet, दो चेन और दो डबल Crochet का चेन स्पेस है जहां से पार्टीशन किया है, तो इस चेन में बना लेंगे एक डबल Crochet. इसके बाद दो डबल Crochet है तो दोनों में एक एक डबल Crochet बनाएंगे, दोनों में एक एक डबल Crochet. एक ब्लॉक है, ब्लॉक में एक डबल Crochet, एक double crochet just double crochet के ऊपर बनाएंगे। फिर से यहाँ पे ब्लॉक है तो एक डबल Crochet ब्लॉक में बनाएंगे और एक जस्ट डबल Crochet के ऊपर बनाएंगे। सेम वैसे ही जैसे अभी तक यहाँ पे बना रहे थे ब्लॉक और डबल Crochet में, सेम वैसे ही बनाना है। तो पूरे में पूरे राउंड को ऐसे ही ओवर करेंगे और जो लास्ट वाला हमारा ब्लॉक होगा वहां पर आ जाएंगे। तो ये देखिए पूरे में मैंने सेम वैसे ही डबल Crochet बना ली है और अब मैं लास्ट में आ गई हूँ। लास्ट में अगेन यहाँ पे दो डबल Crochet है, देखिएगा बटरफ्लाई की दोनों डबल Crochet है जहाँ से हमने पार्टीशन किया था, तो दोनों में एक एक डबल Crochet बना लेंगे। एक डबल Crochet ये चेन स्पेस है इसमें बनाएंगे। ये जो डबल Crochet है इसमें बना लेंगे दो डबल Crochet, एक और दो। एक जस्ट यहाँ पे एक हल्का सा आपको डबल Crochet का पॉइंट दिख रहा होगा, एक इसमें बनाएंगे।
और अब जो थर्ड नंबर वाली चेन है इसमें अपने वर्क को ऐड कर देंगे। तो इस तरह से ये हमारा जो आ, स्लीव के लिए स्टार्टिंग हो गई है, ये देखिए। ओके, इतनी डबल Crochet में ही मुझे स्टार्ट करना है। सो अब क्या करेंगे, इसमें घटाना स्टार्ट करेंगे। तो ब्लॉक राउंड जो हम बनाएंगे उसमें हमें घटाना है। घटाना कैसे है देखिएगा, यहाँ से हमने जहाँ पे आ, अपने वर्क को ऐड किया है, वर्क को ऐड करने के बाद आपको घटाना है। फिर जब पूरा राउंड हम करते हुए आएंगे तो जो लास्ट की डबल Crochet होगी उसमें घटाना है। तो सबसे पहले हमें बना लेनी है तीन chain as a double crochet. ये एज अ सेंटर पॉइंट चलेगा आपका, जहाँ पे आप ऐड करेंगे तो ये सेंटर होगा। इसी के दोनों साइड घटाना है, इधर भी और इधर भी। तीन double crochet as a chain double crochet हो गई, एक बना ली हमने चेन। अब यहाँ पे एक और दो, दो डबल Crochet स्किप करेंगे। पहले हम हर बार एक डबल Crochet स्किप कर रहे थे जब तक ये बाकी के डिजाइन बना रहे थे। अब यहाँ पे स्टार्टिंग में दो डबल Crochet स्किप करेंगे और तीसरी वाली में एक डबल Crochet बना लेंगे, एक चेन, और बाकी का प्रोसेस सेम करेंगे जिसमें एक डबल Crochet स्किप करेंगे और एक डबल Crochet बनाएंगे, फिर से एक चेन, एक स्किप करेंगे और एक डबल Crochet बनाएंगे। तो स्टार्टिंग में ही सिर्फ हमने दो स्किप की है, दो डबल Crochet छोड़ी है, बाकी में एक एक डबल Crochet ही छोड़नी है। सेम पैटर्न को रिपीट करते हुए पूरे राउंड को ओवर करना है और जब लास्ट में दो डबल Crochet बचेगी तब आपको रोक देना है। तो ये देखिए लास्ट में आ गई हूँ और लास्ट में अब मेरे पास यहाँ पे मैंने बनाई है और इसके बाद एक दो दो डबल Crochet ही बची हुई है। तो इन दोनों को स्किप कर देंगे, एक चेन बना लेंगे ऊपर के साइड और यहाँ पे एक दो तीन जो थर्ड नंबर की चेन है इसमें अपने वर्क को ऐड कर देना है। ओके, फिर से यहीं से स्टार्ट करेंगे, तीन चेन बना लेंगे और अब जैसे ब्लॉक फिल करते हैं एक ब्लॉक में और एक डबल Crochet में सेम वैसे ही बनाना है। तो एक ब्लॉक में बना लेंगे यहाँ पे एक जस्ट डबल Crochet के ऊपर, फिर से एक ब्लॉक में और एक जस्ट डबल Crochet के ऊपर। सेम प्रोसेस को ही रिपीट करना है और इस राउंड को पूरा ऐसे ही ओवर करना है। इस राउंड में हमें नहीं घटाना है, सिर्फ ब्लॉक राउंड जहां बनेगा उसी में घटाएंगे। तो इसमें ऐसे ही करेंगे, एक बार डबल Crochet और एक बार ब्लॉक में बनाते हुए पूरे राउंड को ओवर करेंगे। ये देखिए यहाँ मैंने पूरा ओवर कर लिया है। अब फिर से इसे थर्ड नंबर वाली चेन पे ऐड करेंगे। ओके, अगेन ब्लॉक राउंड आ गया है तो फिर से हमें अपने इसमें डबल Crochet को घटाना है। सेम वैसे ही घटाएंगे, पहले तीन chain as a double crochet बनाएंगे, एक चेन एज अ स्पेस बना लेंगे।
पहली डबल Crochet और दूसरी डबल Crochet जहाँ पे ज्वाइन किया है उसके बाद की दो डबल Crochet को स्किप करेंगे और तीसरी वाली डबल Crochet में एक डबल Crochet बना लेंगे। एक चेन, एक स्किप करेंगे, एक डबल Crochet, फिर से एक चेन, एक स्किप करके एक डबल Crochet. तो ये देखिए अगेन यहाँ पे एक डबल Crochet घट जाएगी, दो को स्किप कर दिया है हमने तो एक डबल Crochet घटेगी। पूरे राउंड को ओवर करते हुए एंड पे आएंगे और एंड वाली भी दो डबल Crochet को स्किप कर देंगे। इन दोनों में भी कोई वर्क नहीं करेंगे। तो पूरा मैं बना लेती हूँ, यहाँ पर आती हूँ फिर फिर बताती हूँ। तो ये देखिए फिर से मैं लास्ट में आ गई हूँ और अब लास्ट में मेरे पास अगेन दो डबल Crochet ही बची हुई है। एक चेन बनाएंगे, एक दो तीन, इन दोनों को स्किप कर देंगे और थर्ड नंबर वाली चेन में अपने वर्क को ऐड कर लेंगे। ओके, फिर से डबल Crochet वाला राउंड बनाएंगे, एक डबल Crochet, एक बना लेंगे जस्ट ब्लॉक के ऊपर, फिर से एक जस्ट डबल Crochet के ऊपर और एक जस्ट ब्लॉक के ऊपर। सो इसी तरह से अब आपको इसमें बनाना है हर ब्लॉक राउंड में, जैसे मैंने बताया है सेम वैसे ही इसमें अपने वर्क को जो आपका डबल Crochet है उसे स्किप करते हुए बनाना है। स्टार्टिंग की दो करनी है, बाकी सिर्फ आपको एक एक स्किप करनी है। स्टार्टिंग में दो डबल Crochet स्किप करेंगे और लास्ट में, तो इससे क्या होगा, एक एक डबल Crochet आपकी दोनों साइड से हर राउंड में घटती जाएगी। सेम प्रोसेस को ही रिपीट करते हुए यहाँ पे हमें देखिएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल नौ राउंड बना के रेडी करने हैं, जिसमें से ब्लॉक राउंड जो है वो टोटल एक दो तीन चार पाँच बार बन के रेडी होंगे। तो दूसरी बार मैंने आपको बता दिया है, यहाँ पे मैं दूसरी बार बता रही हूँ आपको ब्लॉक राउंड आ, दूसरी बार बता दिया है। ये मेरा एक दो तीन चार पांचवा राउंड है। तो टोटल नौ राउंड बन के रेडी होंगे, एक दो तीन चार पाँच यहाँ पे हूँ मैं, इसके बाद छः सात आठ नौ दस, सॉरी दस हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस टोटल राउंड बने हुए हैं। तो टोटल दस राउंड आपको इसमें भी बना के इधर वाले में मैं पूरा रेडी कर लेती हूँ, फिर आपको इसका बॉर्डर। यहाँ मैंने सेम प्रोसेस को रिपीट किया और एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच बार मेरे आ, ये बन के ब्लॉक वाले राउंड बन के रेडी हो गए हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस राउंड मेरे अब कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे धागे को ऐड करेंगे। वाइट कलर वाला जो धागा है, जो भी आपने दूसरा कलर यूज़ किया है अपने Frock में, उस कलर के थ्रेड को यहाँ पे यूज़ करेंगे। सेम प्लेस पे बना लेनी है तीन चेन, सेम इसी स्पेस से फिर से डालेंगे एक डबल Crochet हो गई, एक और डबल Crochet, टोटल तीन डबल Crochet, दो चेन सेम प्लेस पे तीन और डबल Crochet, एक दो तीन। ओके, दो ब्लॉक को स्किप करेंगे। थर्ड नंबर वाले ब्लॉक में फिर से तीन डबल Crochet, दो चेन और तीन डबल Crochet बनाएंगे। अगेन दो ब्लॉक को स्किप करेंगे, थर्ड वाले ब्लॉक में तीन डबल Crochet, दो चेन और तीन डबल Crochet बनाएंगे। सेम प्रोसेस को ही रिपीट करेंगे और पूरे में ऐसे ही जितने भी ब्लॉक्स बने हुए हैं दो दो ब्लॉक्स को स्किप करेंगे और तीन डबल Crochet, दो चेन और तीन डबल Crochet बनाते हुए एंड पे आएंगे। वर्क एंड में जहाँ से स्टार्ट किया है देखिएगा जो थर्ड नंबर वाली चेन है वहाँ पे अपने वर्क को हमें ऐड कर देना है। एक दो सॉरी ये स्किप करेंगे और इसके बाद जो सेकंड नंबर वाली है इसमें आ जाएंगे। फर्स्ट नंबर स्किप करेंगे, सेकंड नंबर में स्लिप स्टिच बना के सेकंड नंबर वाली डबल Crochet में आएंगे। एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, ये एक डबल Crochet हो गई। इसके बाद वाली जो डबल Crochet है एक डबल Crochet इसमें बना लेंगे और जो दो चेन का स्पेस है इसमें बना लेंगे एक डबल Crochet, दो चेन और एक डबल Crochet. अगेन इधर से दो डबल Crochet में एक एक डबल Crochet बना लेंगे। टोटल आपको तीन ही बनानी है, जिसमें से पहली और लास्ट वाली स्किप कर देनी है और दूसरी वाली में भी एक डबल Crochet, तीन डबल Crochet, दो चेन और तीन डबल Crochet हो गई। सेम दूसरे में भी करेंगे ऐसे ही, एक स्किप करेंगे, नेक्स्ट वाली में एक डबल Crochet बनाएंगे, उसके बाद वाली में भी एक डबल Crochet और एक डबल Crochet हमें बीच में बना लेनी है, दो चेन, फिर चेन स्पेस पे एक और डबल Crochet, तीन डबल Crochet है तो पहली और दूसरी में एक एक डबल Crochet बनाएंगे, लास्ट वाले स्किप कर देंगे। सेम प्रोसेस को ही रिपीट करेंगे और इस राउंड को भी पूरा ओवर करेंगे।
दो राउंड बना के रेडी कर लिया है और अब एक राउंड इसमें और बनाना है पिंक कलर से। तो अब इधर से दो डबल Crochet को स्किप कर देंगे, पहली और दूसरी स्किप करेंगे। तीन डबल Crochet है देखिएगा, एक दो तीन, तो दो स्किप करेंगे और लास्ट वाली जो डबल Crochet है इसमें थ्रेड को ऐड करेंगे अपने। और अब यहीं पे हमें वर्क करना है। पहले इसी डबल Crochet में डालेंगे और तीन चेन बना लेंगे। चेन स्पेस में हमें बना लेनी है एक डबल Crochet,
दो चेन, एक डबल Crochet और उसके बाद फिर से इधर वाली जो डबल Crochet है इसमें फर्स्ट नंबर वाली पे एक डबल Crochet बना लेंगे। तो अब इस राउंड में हमें सिर्फ दो डबल Crochet से वर्क करना है। अगेन इधर की ये दोनों स्किप करेंगे, दूसरे पैटर्न की भी दोनों स्किप करेंगे और ये वाली जो है चेन स्पेस के जस्ट बगल वाली जो डबल Crochet है इसमें डालेंगे और एक डबल Crochet यहाँ बना लेंगे, एक बना लेंगे चेन स्पेस में, दो चेन का स्पेस बनाएंगे, एक डबल Crochet और एक इधर। ये देखिए, ओके, इस तरह से बनाना है। अगेन एक दो तीन चार डबल Crochet स्किप करेंगे, दो इस साइड की, दो इस साइड की और चेन के बगल में जो डबल Crochet है उसमें डालेंगे, एक डबल Crochet बना लेंगे, एक चेन स्पेस में बनाएंगे, दो चेन, फिर से एक चेन स्पेस में और एक डबल Crochet में। सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे और ऐसे ही पूरा ओवर करेंगे। जितने भी आपके पैटर्न है सब में ऐसे ही बनाएंगे। वर्क के एंड में थर्ड नंबर वाली चेन जो है इसमें अपने वर्क को हमें ऐड कर देना है। और अब सेम ये जो पाइकॉट वाला पैटर्न है ये बना के हमें रेडी करना है। अब इसके लिए क्या करेंगे, एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, सेम इसी प्लेस पे डालेंगे और इसे स्लिप स्टिच से बांध देंगे। नेक्स्ट वाली में एक सिंगल Crochet, ये जो दो चेन का स्पेस है इसमें पहले एक पाइकॉट बनाएंगे, तीन चेन का एक पाइकॉट, फिर एक सिंगल Crochet, फिर इसी जगह पे एक पाइकॉट। ओके, बीच में जो दो चेन का स्पेस है वहां पे एक पाइकॉट, एक सिंगल Crochet, एक पाइकॉट बना लेनी है। और अगेन इसके बाद जो डबल Crochet है इसमें सिंगल Crochet बनाएंगे और उसके बाद वाली जो डबल Crochet है इसमें पाइकॉट बनाएंगे। तो एक पैटर्न में आपके पास टोटल एक दो तीन चार पाइकॉट बन के रेडी होंगे। फिर से ये दूसरा पैटर्न स्टार्ट हुआ है तो पहले वाले में हमें पाइकॉट बना लेना है, दूसरी डबल Crochet के ऊपर सिंगल Crochet बनाएंगे, चेन स्पेस में पहले एक पाइकॉट बनाएंगे, फिर चेन में ही एक सिंगल Crochet और फिर चेन में ही एक पाइकॉट। उसके बाद डबल Crochet के ऊपर एक सिंगल Crochet बनाएंगे और जो सेकंड वाली डबल Crochet है इसके ऊपर पाइकॉट। सेम प्रोसेस को ही रिपीट करेंगे और इस पूरे प्रोसेस को ऐसे ही ओवर करेंगे। ओके, ऐसे ही बनाएंगे और पूरे एंड पर आएंगे। देखिए इस तरह से हमारे दोनों साइड की स्लीव्स बन के रेडी हो चुकी हैं और अब ऑलमोस्ट वर्क हमारा डन हो चुका है। अब यहाँ पे जो देखिएगा पीछे वाला हिस्सा है इसमें हमें थोड़ी सी फिनिशिंग देनी है, तो जो कॉर्नर है यहाँ पे धागे को ऐड करेंगे इसी पॉइंट पे एक चेन बना लेंगे। इसके नीचे जो डबल Crochet है इसमें बना लेनी हमें एक सिंगल Crochet, सेम इसी पॉइंट पे एक और सिंगल Crochet, दो सिंगल Crochet हो गई। उसके बाद वाली जो डबल Crochet है इसमें भी दो सिंगल Crochet बनाएंगे, एक और दो, एक बना लेंगे जस्ट ज्वाइनिंग पॉइंट पे जहाँ पे चेन जैसा होल दिख रहा है। फिर से एक सिंगल Crochet डबल Crochet के ऊपर बनाएंगे। अगेन ये जो डबल Crochet है इसमें दो डबल Crochet बनाएंगे, एक बना लेंगे ज्वाइनिंग पॉइंट पे और ये वाला जो पार्ट है इसमें एक सिंगल Crochet, फिर से ज्वाइनिंग पॉइंट पे। तो इसी तरह से हमें पूरा बनाना है। एक डबल Crochet में बेसिकली दो सिंगल Crochet बन के रेडी होती है, जिससे कि वर्क आपका जो होगा वो बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी होगा। ये देखिए इस तरह से बनाना है और ये बनाते हुए नीचे तक आ जाना है। तो ये पूरा बना लिया। अब यहीं से हमें टर्न करना है, एक चेन बना के टर्न करेंगे और जितनी भी सिंगल Crochet बनी हुई है उन सब में एक एक सिंगल Crochet बना लेंगे। ओके, इस तरह से पूरे में सिंगल Crochet बना लेंगे और एक रो और सिंगल Crochet की बनाते हुए नीचे आ जाएंगे। तो ये देखिए टोटल हमने इसमें तीन रो बना के रेडी की है। ओके, ये बटन बना लगाने के लिए हो गया। अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा थ्रेड को हल्का सा लंबा खींच लीजिए, इसे यहाँ पे लॉक कर देंगे। और अब इस वाले आपको ये वाला जो पॉइंट है ये नीचे की तरफ रखना है because इसमें बटन लगेगी, और इसके ऊपर वाला जो पार्ट होगा जिसमें हम होल बनाएंगे वो ऊपर की तरफ रखना है। तो अब आपको ये अंदर की तरफ से लेते हुए नीचे की तरफ से लेंगे, देखिएगा इस तरह से यहाँ से, और इस वाले पॉइंट पे जहाँ पे ये डबल Crochet वाला हिस्सा है इसमें डालेंगे। और ये वाला जो थ्रेड आपने निकाल के रखा हुआ है थोड़ा सा बड़ा, इसे अंदर की तरफ से ऐसे खींच देंगे।
तो ये देखिए ये बिल्कुल लॉक हो जाएगा। ओके, आप देख रहे हैं कितनी फिनिशिंग आ गई है इसमें। अगर आप चाहते हैं, ना, ना भी चाहें तो यहाँ पे बटन्स लगा लें और उसके बाद बटन्स लगाने के बाद यहाँ पे जो ये होल्स बने हुए हैं इसमें आप अपनी बटन को सेट कर सकते हैं। तो इस ये वाली जो ऊपर वाला हिस्सा है इसमें सिर्फ आप एक सिंगल Crochet की रो बना लें, जिससे कि फिनिशिंग आ जाए आपके वर्क में। अब हल्का सा इसे नीचे की तरफ करते हुए जैसे बांध देंगे इसे, जिससे खुले ना। यहाँ पे मैं नीचे की तरफ, ये देखिए ये हमारा पार्ट है, यहीं से थ्रेड को हमें बांधना है और अब यहाँ पे लेते हुए इसमें एक गांठ लगा देनी है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट फिनिशिंग से ये पूरा बन के रेडी हो चुका है। और अब हमें क्या करना है, इस साइड पे सिर्फ एक सिंगल Crochet अगर आप बना लेंगे, सिंगल Crochet की रो जैसे इसमें बनाई है, सिर्फ इसमें एक फिनिशिंग वाली बना लीजिए रो और इसमें बटन लगा के आप इसके होल में उसे बंद कर सकते हैं। तो सेम प्रोसेस सेम ही रहेगा। अब मैं यहीं से धागे को ऐड करूंगी नीचे के साइड से। तो ये देखिए यहाँ पे एक चेन बना ली, सेम वैसे ही बनाएंगे डबल Crochet में दो सिंगल Crochet. ओके, दूसरी रो है तो दूसरी रो में भी डबल Crochet में दो सिंगल Crochet ही बनानी है। अगेन एक ज्वाइनिंग पॉइंट बना लेंगे, फिर से इसके बाद वाला जो पार्ट है इसमें एक सिंगल Crochet और ज्वाइनिंग पॉइंट पे बनाते हुए सेम जैसे आपने आपको पहले बताया मैंने आ, एक साइड पे सेम वैसे ही आपको इस साइड पे भी बना के रेडी करना है और इसमें सिर्फ एक ही रो बनानी है। आ, बाकी इसका जो होल्स हैं ये बने हुए हैं, बटन इसी में सेट हो जाएंगी। तो मैं पूरा बना के तब आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये मैंने पूरा सेम वैसे ही सिंगल Crochet बना के रेडी कर ली। और अब मैं ऊपर नेक के साइड में हूँ। नेक के साइड में आपको क्या करना है, एक रो जो है वो पहले सिंगल Crochet की बना लेनी है। जितनी भी डबल Crochet आपको ऊपर के साइड में दिख रही है उन सब में एक एक सिंगल Crochet बना लेंगे।
ये देखिए इस तरह से पूरे नेक में ऊपर के साइड में एक एक सिंगल Crochet बना के अब इतना बनाने के बाद गले में अब ये बना लेने के बाद सेम पाइकॉट वाला जो आपने डिज़ाइन बनाया है वो पाइकॉट वाला डिज़ाइन आपको गले में भी बनाना है। तो सबसे पहले तीन चेन बना के सेम इसी प्लेस पे जो पहली वाली सिंगल Crochet है इसमें डाल के इसे बांध लेंगे। नेक्स्ट वाली में एक सिंगल Crochet और उसके बाद वाली में एक पाइकॉट, तो एक में एक सिंगल Crochet बनाएंगे, एक में पाइकॉट बनाएंगे। सेम इसी प्रोसेस को रिपीट करते हुए पूरा हमें एंड तक आना है और गले में भी सेम ही डिज़ाइन को बना के रेडी करना है। अगेन नेक्स्ट वाली में सिंगल Crochet और उसके बाद वाली में पाइकॉट, तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के जो सिंगल Crochet है उसके ऊपर वाली चेन में डालते हुए इसे निकाल लेंगे। फिर से एक single crochet. Okay, same process को रिपीट करेंगे और इस राउंड को पूरा ओवर करेंगे। ओवर करके मैं इसमें पीछे बटन्स लगा लूँगी, बटन्स वगैरह लगा के फिर आपको पूरा इसका फिनिशिंग लुक दिखाती हूँ कि Frock किस तरीके की है। यहाँ मैंने इसमें बटन्स भी लगा दी हैं, प्लस मेरे पास ये फ्लावर रखे हुए थे, इन फ्लावर्स को भी मैंने लगा दिया है। फ्लावर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आप भी लगाना चाहते हैं, इसे डेकोरेट करना चाहते हैं तो आप बना के लगा सकते हैं। Frock पूरी बनके रेडी है। कैसी लगी आपको ये मुझे ज़रूर बताइएगा। I hope आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे कुछ नए डिज़ाइन और नए आइडियाज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।